हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो चलिए आज मैं आप सबके लिए एक्सप्लेन करने जा रही हूँ Arrow Season 2 का एपिसोड नंबर 9। तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था साइरस जो कि एल्डर मैन द्वारा दिए गए मिराक्यूलस सीरम की वजह से सुपर ह्यूमन बन चुका था। उसे से हाथापाई के क्रम में ओलिवर के पैरों में जहरीली सुइयां चुभ गई थी और ओलिवर की हालत बेहद ही नाजुक होते जा रही थी। तब फेलिसिटी ओलिवर की जान बचाने के लिए बैरी को एरो हाइव लेकर आ गई थी। अब इससे आगे की कहानी हम आज के एपिसोड में देखने वाले हैं, जिसकी शुरुआत एरो हाइव से होती है, जहां एक तरफ अपने सुपर हीरो एरो को देखकर बैरी काफ़ी खुश होता है, पर चूंकि इस वक्त इसके हीरो की जान खतरे में थी, यह लगातार ओलिवर के शरीर से जहरीली लिक्विड का तोड़ ढूंढने में लगा होता है और आखिर में बैरी को सॉल्यूशन भी मिल जाती है, जिसकी वजह से ओलिवर अब पहले से बेहतर महसूस कर रहा होता है। पर यहाँ ओलिवर होश में आते ही अपने सामने इस सीएसआई को देखकर इसकी गर्दन पकड़कर गुस्सा आने लगता है कि आखिर इसे हमारे यहाँ इस सीक्रेट अड्डे पर कौन लाया है। जिस पर फेलिसिटी ओलिवर को शांत करवाती है बोलते हुए कि हम बैरी पर यकीन कर सकते हैं, यह तुम्हारी पहचान किसी को नहीं बताएगा और वैसे भी तुम्हारी तबीयत अभी पूरी तरीके से ठीक नहीं हुई है, हमें बैरी की ज़रूरत है, इसलिए आज शाम तक यही हमारे साथ रुकने वाला है। इनकी ये बातें चली रही होती तभी ओलिवर को इसकी मॉम मोयरा को घर आने का मैसेज आता है और जब ओलिवर घर पहुंचता है मोयरा इसे बताती है कि कल रात से ही थी अपने कमरे में लॉक है, दरवाज़ा ही नहीं खोल रही है, तुम जाकर चेक करो प्लीज़। जिसे सुन ओलिवर जब थिया के कमरे का दरवाज़ा खटखटाता है, थिया धीरे से दरवाज़ा खोलकर ओलिवर को अंदर ले लेती है, जहां ओलिवर देखता है थिया के बिस्तर पर रोय लेटा हुआ है क्योंकि इसके पैरों में तीर लगी हुई थी और सिन रोय के बेड के बगल में ही बैठी होती है और अपने भाई को यहाँ देख थिया बोलना आप शुरू करती है, इसी वजह से मैं दरवाज़ा नहीं खोल रही थी, शायद मॉम को ये सब देखकर अच्छा नहीं लगता और पता है उस एरो ने देखो ना रोय की क्या हालत करी है। जिसे सुन ओलिवर मुस्कुराता है और फिर रोय के पैर के तीर निकाल कर डिगल को कॉल कर देता है यहाँ पर दवा लेकर आने के लिए। ये लोग हॉस्पिटल नहीं जा सकते थे क्योंकि इस सिटी में तीर और बंदूक की गोली दोनों को ही एक ही समझा जाता था, इसलिए रोय अगर हॉस्पिटल गया तो इसमें पुलिस भी इन्वॉल्व हो जाएगी कि आखिर ये सब क्यों और कैसे हुआ। अब इसके बाद ओलिवर जैसे ही थिया के कमरे से बाहर निकलता है, इसे अचानक से शैडो की आत्मा दिखने लगती है, जिसे देख ओलिवर दंग रह जाता है और इसे टच भी करता है। तभी पीछे से थिया आकर ओलिवर से पूछती है, तुम किससे बातें कर रहे हो आखिर। तब हम व्यूअर्स को दिखाया जाता है यहाँ तो शैडो है ही नहीं, ओलिवर का बस ये कोई भ्रम है। और साथ ही हम व्यूअर्स को पास्ट वाली क्लिप दिखाई जाती है जब मीराक्यूरो की वजह से स्लेट की धड़कन रुक गई थी। डॉक्टर ईवो वहीं पड़े सभी मीराक्यूरो को लेकर अपने आदमियों के साथ बाहर आता है, ओलिवर सारा और शैडो को बंदी बनाकर, और फिर ओलिवर को बोलता है इन दोनों लड़कियों में से कोई एक ही जिंदा रह सकती है, इसलिए तुम बताओ किससे बचाना चाहते हो। अब ये सवाल चूंकि बहुत ही कंफ्यूजिंग थी, ओलिवर पहले तो समझ नहीं पाता कि आखिर ये किसे बचाए, पर जैसे ही डॉक्टर ईवो अपनी बंदूक तानता है ओलिवर झट से सारा के पीछे जाकर बैठ जाता है, जिसे देख डॉक्टर ईवो शैडो पर गोली चला देता है और शैडो यहीं पे मर जाती है।
जिसके कुछ देर बाद ही इधर स्लेट को भी होश आ जाता है और वो बिल्कुल ठीक होता है। जिसके बाद वो बाहर निकलता है तब यहाँ पर डॉक्टर ईवो के सारे आदमियों को मारना पीटना शुरू कर देता है, जिसे इस तरीके से बिहेवियर करते देख डॉक्टर ईवो यहाँ पर मीरा किरू वाले सारे सीरम को छोड़कर अपने आदमियों के साथ भाग निकलता है। और इसी के साथ अब कहानी वापस से प्रेजेंट में आती है, जहाँ पर एल्डरमैन यानी कि सेबास्टियन साइरस से डिस्कस कर रहा होता है कि जो चीज़ तुम चुरा कर लाए हो ना उसे काम में लगा दिए गए हैं और अगले 48 घंटे बाद हमारे पास मीरा किरू के 100 डोज और तैयार हो जाएंगे, फिर हम तुम्हारी तरह ही 100 और ब्लड ब्रदर को तैयार कर पाएंगे। तो वहीं इधर एरो हाई में बैरी यहाँ पर एरो के इक्विपमेंट देखकर काफ़ी खुश हो रहा था कि तभी यहाँ पर ओलिवर आकर बैरी से पूछता है, तुमने जो मुझे दवा दी है उसका कोई साइड इफेक्ट भी है क्या? जवाब में बैरी बताता है, हाँ हेलुसिनेशन का अंश हो सकता है, कुछ दिखा क्या तुम्हें? जिस पर ओलिवर यहाँ पर अपनी मरी दोस्त शैडो का नाम इन सबको बताता है। वहीं पर अब आगे बैरी ओलिवर से बोलता है, तुम्हारा सूट तो ठीक ठाक है पर चेहरे पर मास्क क्यों नहीं लगाते हो, ये गिरीश तेल स्किन खराब नहीं करता क्या? कि तभी इधर से फेलिसिटी ओलिवर के सूट से मिले फिंगरप्रिंट को मैच कर बताती है कि उस सुपर ह्यूमन का नाम साइरस है और साथ ही साइरस के घर का पता भी बता देती है, जिसे सुना वो ओलिवर और डीगल साइरस को ढूंढने निकल पड़ते हैं। तो दूसरी तरफ थिया और सिन लॉरेल के पास आती है इसे मैक्स के कातिल को ढूंढने के लिए मदद मांगने, क्योंकि मैक्स के अपार्टमेंट से इन्हें सेबास्टियन द्वारा आयोजित किए गए ब्लड कैंप का पर्चा मिला था। थिया चाहती थी कि लॉरेल इस बारे में जांच पड़ताल कराए कि कहीं इस ब्लड कैंप में मैक्स के साथ तो कुछ गड़बड़ नहीं हुआ था ना, जिसे सुन लॉरेल अपने काम पर लग जाती है। पर चूंकि सेबास्टियन ने अपने हर तरफ अपने आदमियों को बिखेर रखा था, लॉरेल को कुछ भी कुछ खास पता नहीं चल पाता है। उल्टा लॉरेल थिया के घर आकर इसे बताती है कि उस ब्लड कैंप से तो कई लोगों को राहत मिली है, सेबास्टियन कुछ भी गलत काम नहीं कर सकता है। वहीं इधर डिगल और ओलिवर साइरस के अपार्टमेंट में पहुंचता है, जहां पर चूंकि ओलिवर अभी भी बीमार था, ये गाड़ी में ही बैठा होता है और डिगल बंदूक लिए अंदर जाता है। संजोग से साइरस भी अपने अपार्टमेंट में ही होता है, जो डिगल को देखकर इस पर लगातार हमला करने लगता है। जहां बचाव में डिगल जब इस पर गोली चलाता है पर साइरस पर गोली का भी कोई असर नहीं होता है, जिसे देख डिगल यहाँ से किसी तरह अपने जान बचाकर ओलिवर के साथ भाग निकलता है। जहां रास्ते में ओलिवर फेलिसिटी को डिटेक्टिव क्वेंटिन को कॉल कर सारे ऑफिसर्स को तैयार करने बोलता है साइरस को पकड़ने के लिए, और खुद भी एरो बनकर क्वेंटिन के पास आकर बोलता है, पिछले दिन चोरी साइरस नाम के शख्स ने करी थी, वो कोई साधारण इंसान नहीं है बल्कि कई गुना ताकतवर है, इसलिए उसे पकड़ना उतना आसान नहीं होगा, साथ में काबिल ऑफिसर्स को ज़रूर रखिएगा। और इतना बोल ही रहा होता है तभी इस बार एरो को स्लेट दिखने लगता है। वहीं इधर बैरी और फेलिसिटी मिलकर ओलिवर के लिए दवा बना रहे होते हैं। तब बैरी फेलिसिटी को बताता है कि किसी भी हालत में ये आज शाम तक यहाँ से निकल जाएगा, क्योंकि ये डॉक्टर हैरिसन बेल का शो मिस नहीं करना चाहता है। तभी यहाँ पर ओलिवर भी पहुँचता है और फिर फेलिसिटी और बैरी को दूसरे हॉल में जाने बोल खुद यहाँ पर प्रैक्टिस करने लगता है। तभी इसे वापस से स्लेट देखने लगता है, जो कि ओलिवर को शैडो का मरने का जिम्मेदार बताते हुए इस पर अटैक करने लगता है, जहाँ पर ओलिवर को ऐसा लगता है स्लेट यहाँ पर सच में है, जिस क्रम में यहाँ पर काफ़ी तोड़फोड़ मच जाती है। तभी यहाँ पर बैरी आकर ओलिवर के ब्लड रिपोर्ट को देखते हुए बताता है, अभी तो ओलिवर बिल्कुल ठीक हो चुका है, पर ये हैलुसिनेशन की प्रॉब्लम पता नहीं क्यों हो रही है। जिस पर अब डिगल ओलिवर को साइड में लाकर बताता है, ये कोई बीमारी नहीं है, दरअसल तुम इस मीरा कुरु वाले इंसिडेंट से इतना डिस्टर्ब हो गए हो कि तुम्हारी पुरानी चीज़ें वापस ही तुम्हारे दिमाग में बैठ गई है। तो वहीं दूसरी तरफ क्वांटिन जब यहाँ एरो के बताए एड्रेस पर अपने ऑफिसर्स के साथ साइरस को पकड़ने जाता है, साइरस सभी को बुरी तरीके से ढो देता है और फिर लुकस नाम के एक ऑफिसर की जान भी ले लेता है, पर संजोग से क्वांटिन यहाँ पर बच जाता है, लेकिन वो बुरी तरीके से घायल हो जाता है। जिसकी खबर जैसे लॉरेल को मिलती है भागती हुई हॉस्पिटल पहुंचती है। तब यहाँ पर सेबेस्टियन में क्वांटिन को देखने के बहाने हॉस्पिटल पहुंचता है, जहाँ पर हम व्यूअर्स को यह पता चलता है कि यहाँ भी सेबेस्टियन के आदमी फैले हुए हैं जो कि इसे हर पल पल की खबर देते रहता है। तो ये अब जैसे ही क्वांटिन को होश आता है, एरो भी इसे मिलने आता है, जहाँ पर क्वांटिन इसे एक चाबी देता है जो कि इसे साइरस के पॉकेट से मिली थी। उसे लेकर वापस एरो हाईवे लेकर आ जाता है। तब इस चाबी को स्कैन कर फेलिसिटी बताती है कि तो यही ग्लैड की एक पुरानी फैक्ट्री की चाबी है जो कब से बंद पड़ी है, जिसे सुन ओलिवर समझ जाता है कि मेरा कुरु वाला प्रोजेक्ट शायद यहीं चल रहा है, इसलिए ओलिवर भी उस जगह के लिए निकल पड़ता है। तो एक दूसरी तरफ रोय भी शांत बैठने वाला थोड़े ना था। ये ब्लड कैंप वाले ऑर्गेनाइजर के ऑफिस में रखे सभी खून देने वाले शख्स की फाइल चेक करने लगता है कि मैक्स यहाँ आया था भी या नहीं आया था। तभी से मैक्स की फाइल मिल जाती है जिसके पीछे के मीरा किरू लिखा होता है, जिसे लेकर रोय निकलने ही वाला होता है कि तभी यहाँ पर सेबास्टियन के एक आदमी रोय को देख लेता है और इस पर वार कर इसे बेहोश कर देता है। जिसके बाद जब रोय की आंख खुलती है, ये कुर्सी पर बंधा होता है, जिस पर कि सेबास्टियन मास्क पहने मीरा कुरु वाले इंजेक्शन को इंजेक्ट कर देता है कि तभी यहाँ पर एरो भी पहुँचता है। तो ये देखता है यहाँ पर बहुत सारा मीरा कुरु के डोज बनने की प्रक्रिया में है, जिसे देख एरो इस सबसे पूछता है, आखिर तुम लोगों को ये मीरा कुरु कहाँ से मिला? जवाब में ब्लड ब्रदर यानी कि सेबास्टियन ये बोलकर यहाँ से भाग निकलता है कि जल्दी पता चल जाएगा। जिसके जाने के बाद साइरस के साथ अब वापस से एरो की फाइट शुरू हो जाती है, जिसमें कि एरो कमज़ोर पड़ने लगता है। तब इस बार इसे इसका बेस्ट फ्रेंड टॉमी दिखाई पड़ने लगता है, जो ओलिवर को हिम्मत देता है कि तुम तो हीरो हो, इस सिटी को तुम ही तो बुरे लोगों से बचा सकते हो, इसलिए खड़ा हो और लड़ो। जिसे सुन ओलिवर को भी जोश आ जाता है और ये खड़ा होते ही पहले तो साइरस को कुछ घूसे मारता है और फिर यही रखे एसिड को इस पर गिरा देता है, जिसकी वजह से साइरस यहाँ पे मर जाता है। साथ ही मीरा किरू की वजह से रोई की भी सांसें बंद पड़ जाती है, जिसे देख ओलिवर रोई को पकड़कर जोर जोर से इसके सीने को दबाता है। तभी रोई की सांसें वापस से चलने लगती है। तब ओलिवर इसे चुपचाप थिया के कमरे में छोड़ आता है, जहाँ पर जैसे ही रोई को पूरी तरीके से होश आता है, ये देखता है इसके पैर में जो तीर वाले जख्म थे वो अचानक से भर गए हैं। तो दूसरी तरफ हम व्यूअर्स को ये पता चलता है कि दरअसल स्लेड विल्सन जिंदा है, जो कि सेबेस्टियन से मिला हुआ है, या यूँ कहे कि अभी तक सेबेस्टियन जो भी कुछ कर रहा था इसी के कहने पर कर रहा था, क्योंकि स्लेड को ऐसा लगता है शैडो की मौत ओलिवर की वजह से ही लियानी ऊपर हुई थी। स्लेड अब धीरे धीरे ओलिवर के लाइफ से भी उसकी सारी प्यारी चीज़ों को छीन लेना चाहता है और मीरा किरू के बारे में भी इसी ने सेबास्टियन को बताया था। वहीं इधर ओलिवर वापस एरो हाइव लौट आता है, तब इसे पता चलता है कि बैरी अब सेंट्रल सिटी वापस लौट चुका है। जिसके आगे अब ओलिवर यहाँ पर डिगल और फेलिसिटी को बताता है कि मीरा किरू इंजेक्शन के बाद रोय की जान बच तो गई है, पर इसे डर है कि कहीं मीरा किरू की वजह से रोय भी साइरस की तरह ही मॉन्स्टर ना बन जाए। कि तभी यहाँ पर एपिसोड के अब आखिर में फेलिसिटी को बैरी का कॉल आता है कि ये ठीक ठाक से वहाँ पहुँच गया है, पार्टिकल एक्सेलरेटर बस ऑन होने ही वाली है और इसने बॉक्स में ओलिवर के लिए एक गिफ्ट भी छोड़ी है, जिसे जब फेलिसिटी खोलती है इसमें आई मास्क होता है, जिसे कि अब हमारा एरो अपने एरो वाले कॉस्ट्यूम में शामिल कर लेता है। तो इधर अब हमें बैरी को दिखाया जाता है। जब पार्टिकल एक्सेलरेटर ऑन हुई थी उससे निकलने वाली बिजली का झटका बैरी के ऊपर आ गिरा था, जिससे बैरी कोमा में चला जाता है और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स ये बैरी वाला जो सीन था ना, जो हमने Flash सीरीज के सीजन वन के एपिसोड वन में देखा था, अगर आप में से किसी ने इसे मिस किया है ना Flash की एक्सप्लेनेशन को, तो डोंट वरी, इसका लिंक ना आपको नीचे के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां मैंने Flash के पूरे आठों सीजन को बहुत ही अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर रखा है। तो फ्रेंड्स इससे आगे आने वाले एपिसोड ना काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाले है, जिसे देखने के लिए ना आप हमारे साथ ये बने रहे। साथ ही वीडियो अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए कमेंट बॉक्स में नेक्स्ट लिखना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.